Hello friend, this is Advik, स्वागत करता हूं अपने चैनल फेस जॉब में। दोस्तों फाइनली यूजीसी की रिपोर्ट जारी हो चुकी है। जी हां दोस्तों, जानते हैं इस यूजीसी की रिपोर्ट में ऐसा क्या है, सारी वीडियो में बातें डिस्कस करने वाले हैं। सबसे पहले आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि मेरे आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको जल्दी मिले और आप मेरे वीडियोस को सबसे पहले देख पाएँ। दोस्तों फाइनली यूजीसी की रिपोर्ट में जो है सारी जानकारी दे दी गई है और मेरे पास जो है यूजीसी का जो भी रिपोर्ट है उसकी पीडीएफ फाइल है, ठीक है। अब इस पीडीएफ फाइल में मैं जो है जल्दी से बात कर लेता हूं कि ऐसी क्या-क्या चीज़ें हैं जो आपको जानने के लिए यहाँ पर दे रखी है। फिलहाल यहाँ पर सबसे पहली चीज़ है दोस्तों, यहाँ पर आ रही है बात की शैक्षिक जो है सत्र, सत्र जो है नया जो आपका क्लास स्टार्ट होने वाला है उसके बारे में बताया गया है। यहाँ पर बताया गया है कि मोड ऑफ टीचिंग प्रोसेस की किस तरीके से आप बच्चों को पढ़ा सकते हैं, ठीक है। सबसे पहली चीज़ ये, तो यहाँ पर मेन चीज़ दे रखा है कि फेस टू फेस इंटरेक्शन, ठीक है, यानी कि फेस टू फेस आप जो है बच्चों से इंटरेक्ट करें ताकि उनको ज़्यादा बेटर जो है एक्सपीरियंस मिल सके क्लासरूम का, ठीक है। अब बताया जा रहा है कि आप इसको किस तरीके से कर सकते हैं, तो इसको आप जो है Google classroom, Google Hangout, Cisco Webex meeting, YouTube streaming, ठीक है, स्वयं प्लेटफॉर्म या स्वयं प्रभा, इन सभी चीज़ों का इस्तेमाल करके जो है आप ब-, बच्चों से फेस टू फेस इंटरेक्ट कर सकते हैं। और आप दूरदर्शन का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, जो दूरदर्शन चैनल होता है हमारे पे, वो उसके उस पे आप जो है जाके जो है पढ़ा सकते हैं और अपना जो है लाइव स्ट्रीम कर सकते हैं, ठीक है। तो ये रही बात दोस्तों कि आप किस तरीके से बच्चों के साथ इंटरेक्ट करिएगा, यानी बच्चों को नए सत्र में कैसे पढ़ाइएगा, ठीक है। अब बात करते हैं दोस्तों कि यहाँ पर जा-, जो चीज़ें जानने वाली है वही चीज़ मैं बताऊंगा, वीडियो ज़्यादा लंबी हो जाएगी। यहाँ पर एकेडमिक कैलेंडर की बात की गई है कि किस तरीके से आप जो है अपना एकेडमिक कैलेंडर को जो है आ, कुछ हद तक जो है आप मेंटेन कर सकते हैं, ठीक है। ये सारी चीज़ें बता दे रखी है। अब इसमें बात करते हैं दोस्तों मोड ऑफ examination की बात करते हैं, ठीक है, डायरेक्टली। तो मोड ऑफ examination की बात की गई है दोस्तों, यहाँ पर जब से पहले बात की गई है कि फिजिकल मोड, ज़्यादा से ज़्यादा जो यूनिवर्सिटीज़ है वो physical mode of education examination sorry examination का इस्तेमाल करती है, ठीक है। अब यहाँ पर जो है मेन बात कर रही है कि यहाँ पर जो है आ, सबसे पहली चीज़ आ रही है कि keep in the view basis infrastructure available at the level of institutes and accessibility of internet to the student, specially in remote area. It is not feasible to community adopt online mode of examination at this junction, ठीक है। अब जैसा कि आपको बताया जा रहा था कि ऑनलाइन examination होगा या करा लिया जाए, तो इसमें एक बात बताई गई है कि ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट जो हैं वो रूरल एरिया से आते हैं, वहाँ पर इंटरनेट जो सुविधा उतनी अच्छी नहीं है और वो जो है इंटरनेट सुविधा का इस्तेमाल नहीं कर पाएंगे और क्लास मतलब नहीं कर पाएंगे। तो इसके बारे में यहाँ पर दे रखा है कि मोड ऑफ examination के लिए आपको जो है फिजिकल मोड ऑफ जो है examination को अपनाना ही पड़ेगा। अगर आप examination करवाते हैं, ऑनलाइन examination लेना संभव नहीं है, because student बहुत काफ़ी दूर दूर से आते हैं यूनिवर्सिटी में पढ़ने के लिए और वो रूरल एरिया से भी आते हैं, ठीक है। इसलिए जो है physical mode of education sorry examination इस्तेमाल करना है आपको, ठीक है। ये चीज़ें बताई रखी गई है। आप इसी तरीके से एकेडमिक कैलेंडर फॉर सेशन, ये इसके बारे में बताइए, ये भी कोई ज़रूरत नहीं है। फंक्शन ऑफ लेबोरेटरीज, ये भी कोई आपको आवश्यकता वाली चीज़ें नहीं है, ठीक है।
और इस तरीके से यहाँ पर दे चीज़ रखा है examination आप किस तरीके से कंडक्ट कर सकते हैं, ठीक है। अब सबसे पहली चीज़ आती है दोस्तों कि ओ देखिए यहाँ पर दे रखा है कि M C Q O M R based examination, ठीक है। पहली बात तो M C Q type questions आपको एक ओएमआर सीट पे ले ली जाएगी, ये आपका जो है मोड ऑफ examination हो सकता है। फिर ओपन बुक examination, ठीक है, open choice assignment presentation based assessment ETC, यानी कि आपको असेसमेंट प्रोजेक्ट वर्क दे दिया गया, ठीक है, और या फिर ओपन बुक टेस्ट हो गया आपका। तो इस तरीके से जो है examination आपकी ली जा सकती है। ये तीन मेथड बताया गया, ठीक है, examination के। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर दे रखा है कि थ्री आवर का जो टाइम दिया जाता था उसको घटाकर जो है दो घंटे का पेपर कराया जाए, ठीक है। यहाँ पर ये बातें बताई गई है, ठीक है, ये तीसरी बात थी। फिर यहाँ पर जो है अ, कई चीज़ें दे रखी है, जैसे कि the universities में conduct terminal intermediate semester year examination in offline या online mode as per their ordinance rules and regulation schemes of examination observing the guidelines of social distancing and keep you in supporting system available with them and ensuring fair opportunity to all student. देखिए यहाँ पर बात बताई गई है कि जो यूनिवर्सिटीज़ है, ठीक है, वो मेन जो है थर्ड ईयर स्टूडेंट की बात की जा रही है कि यहाँ पर जो थर्ड ईयर है, जो पास आउट होने वाले, उनके लिए क्या कहा जा रहा है कि उनका examination कराना ही कराना है, ठीक है, किसी भी हालत में इनका examination कराना ही कराना है कि थर्ड ईयर स्टूडेंट के पहले ए, मतलब पहले एग्जाम लेने की संभावना इसमें बताई जा रही है, ठीक है। और ये एग्जाम कैसे होगा, सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करते हुए इसको आपको जो है करना है, ठीक है। तो थर्ड ईयर के लिए जो है बुरी खबर है कि उनको जो है examination देना ही पड़ेगा, ठीक है। अब बात करते हैं दोस्तों यहाँ पर कि terminal semester year examination for PG UG courses program may be conducted by university as suggestion in the academic calendar keeping in mind. देखिए बताया जा रहा है कि संभावित है कि थर्ड ईयर के स्टूडेंट की examination होगी ही होगी, ठीक है, ये सारी चीज़ें दे रखी है। इसी तरीके से इंटरमीडिएट या ईयर सेमेस्टर ईयर स्टूडेंट, यानी कि जो सेकेंड ईयर फर्स्ट ईयर में हैं, उनके लिए भी कई चीज़ें बताई गई है। जैसे कि बताया जा रहा है यहाँ पर देखिए fifty percent mark on the basis of pattern of internal examination, ठीक है। और इसी तरीके से बताया गया और पचास percent mark can be awarded in the basic of performance previous year only, ठीक है। देखिए फर्स्ट ईयर और सेकंड ईयर के लिए क्या बताया जा रहा है, सजेशन बताया जा रहा है कि उनको जो है पचास परसेंट मार्क जो है पिछली कक्षा के आधार पर दे दी जाए और पचास परसेंट मार्क जो उन्होंने प्रोजेक्ट वर्क सबमिट किया है, जो भी उन्होंने जो प्रोजेक्ट वर्क एक्टिविटीज़ जो है उनकी, उसके ऊपर जो है पचास परसेंट मार्क दे दी जाए, ठीक है। इस तरीके से फर्स्ट ईयर और सेकंड ईयर के लिए प्रावधान बनाया जा रहा है और थर्ड ईयर के लिए मैंने बता दिया कि उनका examination कराया ही जाए, इस पर ज़्यादा फोकस है, ठीक है। तो ये रही दोस्तों, ये इतनी सारी बातें इसमें बताई गई है और इसमें ज़्यादा कुछ है नहीं, और जो जो मेन पॉइंट्स है वो मैंने आपको बता दिए हैं यहाँ पर। वही फिर वीडियो कॉलिंग का कॉन्फ्रेंसिंग किस तरीके से क्लास ली जाए, ठीक है। अब यहाँ पर जो है कुछ कैलेंडर दे रखा है, जैसे स्टार्ट ऑफ इवेंट सेमेस्टर एक एक दो हज़ार बीस, ठीक है। फिर सस्पेंशन ऑफ क्लासेस सोलह तीन दो हज़ार बीस, मतलब ये सब स्टार्ट होने वाला था। ये सारी ये जो है पुरानी चीज़ें थी कि किस तरीके से आपका ये सब चीज़ें रन करने वाला था, ठीक है। अब इसी के इसको देखते हुए जो है यहाँ पर जो है नई जो मतलब बताया जा रहा है, जैसे नया चीज़ खोल के आया सामने, जैसे यहाँ पर बताया गया एडमिशन प्रोसेस जो है एक आठ यानी एक अगस्त से आपका एडमिशन प्रोसेस स्टार्ट कराया जाए, ये यहाँ पर बताया जा रहा है। फिर कमेंसमेंट ऑफ क्लासेस, ठीक, क्लास कब शुरू कर सकते हैं, तो सेकेंड ईयर और थर्ड ईयर की क्लास जो है आप जो है एक आठ दो हज़ार बीस से स्टार्ट कर सकते हैं। और एक नौ दो हज़ार बीस से फर्स्ट सेमेस्टर या फर्स्ट ईयर के बच्चों का क्लास आपको स्टार्ट करना है। कंडक्टिंग ऑफ examination, अब examination कब कंडक्ट करेंगे, तो एक एक दो हज़ार इक्कीस यानी अगले साल एक एक जनवरी में आप जो है इसको स्टार्ट करिए और पच्चीस जो है जनवरी तक इसको ख़त्म कर लीजिए, ठीक है। फिर कम commencement of classes for even semester, फिर इवन सेमेस्टर की बात कर रहा है तो सत्ताईस एक से जो है इनका क्लासेस स्टार्ट किया जाए, ठीक है। पच्चीस पाँच दो हज़ार इक्कीस तक जो है सारी क्लासेस जो हैं आपको जो है ख़त्म कर ली जाए। फिर कंडक्टिंग ऑफ examination छब्बीस पाँच दो हज़ार इक्कीस को एग्ज़ाम कराया जाए, यानी कि अगले साल बहुत ही कुछ ज़्यादा गड़बड़ होने वाला है। examination आपके मई में जाके जो है आपके examination होने वाले हैं। फिर समर वेकेशन जो है आपको जुलाई में छुट्टी मिलेगी, एक जुलाई से लेकर तीस जुलाई तक जो है छुट्टी मिलने वाली है। उसी तरीके से जो है नेक्स्ट एकेडमिक कैलेंडर जो है वो दो आठ दो हज़ार इक्कीस तक शुरू हो। तो इस तरीके का जो है एक नया कैलेंडर जारी किया गया है, जो डेट्स कुछ इंपॉर्टेंट डेट्स थे वो मैंने आपको बता दिए। तो दोस्तों ज़्यादा कुछ इसमें था नहीं, जो था मैंने आप सभी को बता दिए, यही था यूजीसी की फाइनल रिपोर्ट में। इसका जो है पीडीएफ मेरे पास था तो उसको मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिया है। वीडियो अच्छी लगी दोस्तों तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा अपने दोस्तों के साथ, और ऐसे नए अपडेट पाने के लिए प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए। Thank you and have a good day.